हेलो दोस्तों, हर दिन के बाद ही सबसे पहले चलते हैं अपने डैशबोर्ड पर और देखते हैं कि आज का हमारा ओवरऑल क्या रहा। तो मैंने कर दिया अपने इन्वेस्टमेंट पे क्लिक। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि आज का हमारा जो टोटल profit है सिक्स फिफ्टी फोर रुपीज़ है। एक्चुअली टोटल profit स्टार्टिंग में नाइन फिफ्टी फोर था, जिसमें मैंने दो लॉस लिया। तो चलिए मैं इस वीडियो में पूरा डिटेल में बात करने वाला हूँ। मैंने जो trade लिया था वो Sensex पे trade लिया था और शाम को मैंने एक मिड कैप पे trade लिया, जो कि यदि मैं अर्ली नहीं निकलता, मतलब पहले नहीं निकलता, तो मुझे इसमें भी अच्छा खासा profit देखने को मिलता। तो चलिए एक एक करके सब समझते हैं। पहले Sensex पे आ जाते हैं। ये रहा हमारा Sensex का चार्ट। जब तक चार्ट ओपन हो रहा है तब तक मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आप यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जो सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो चार्ट जल्दी से हो जाओ ओपन। तो ये हमारा रहा चार्ट। थोड़ा सा इंटरनेट स्लो होने के कारण चार्ट लेट डिले हुआ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि हमारा जो आज Sensex का एक्सपायरी था और मैंने Sensex में बहुत सारा टारगेट पहले से लगा रखा था। और देखिए कल बिल्कुल टारगेट हमारा फॉलो किया था Sensex में। आज देखेंगे कि हमारा market इस रेंज से खुला और एक गैप डाउन खुला और गैप डाउन के बाद देखेंगे कि यहाँ पे support ले लिया उसने, मतलब Resistance ले लिया। और Resistance लेने के बाद market जैसे ही इस लाइन को ब्रेक किया, इस लाइन बोले तो कल आप देखे होंगे कि इस Doji Candle के बाद market बहुत अच्छा सा एक कॉल साइड गया। तो यहाँ पे जिन लोगों ने भी कॉल लिया होगा वो अच्छे खासे profit में रहे होंगे। तो पहला हमारा एनालिसिस ये था कि जिन लोगों ने भी यहाँ trade लिया वो अच्छा खासा profit ले होंगे, जिसमें मैंने भी उसी कॉल में एक अच्छा खासा profit बुक किया। समझे आप? जैसे इस, क्योंकि आप देखेंगे कल के दिन यहाँ पे हमारा अच्छा खासा कॉल हुआ है, तो जैसे ही ब्रेक किया मैंने एक कॉल उठाया और मुझे अच्छा खासा नौ सौ कुछ रुपए का profit हुआ पहले trade में। उसके बाद आप देखेंगे कि market हमारा पूरा साइडवेज था, पूरा साइडवेज था। एक बार फिर मैंने पुट लेने का कोशिश किया जिसमें मुझे नब्बे रुपये का सिर्फ लॉस हुआ। तो देखेंगे कि मैंने यहाँ कहीं लेने का कोशिश किया, क्योंकि जैसे ही इस लाइन को फिर ब्रेक किया तो मुझे लगा कि ये इस बार इस बॉटम को टच करेगा, क्योंकि एक हमारा अच्छा खासा ये लाइन है पैंसठ हज़ार चार सौ पचास, इसको ब्रेक के ऊपर कॉल, इसके ब्रेक के नीचे पुट। तो देखेंगे कि ये बिल्कुल फॉल्स था, क्योंकि बार बार market यहाँ से साइडवेज हो गया, प्योर साइडवेज, हर कैंडल इस लाइन को टच करते रहा। आप देखेंगे कॉल में भी गया तो टच, पुल बैक भी आया तो टच। उसके बाद हमारा पूरा दिन market साइडवेज रहा। इसमें trade करना बिल्कुल ही खतरों से खेलने जैसा trade था, क्योंकि आज देखा जाए तो पूरा दिन हमें सिर्फ एक trade मिला, वो भी नौ बज के बीस मिनट पर। तो जो भी बिगनर्स हैं वो ध्यान रखें कि यदि हमारा market साइडवेज रहता है तो बिल्कुल trade ना करें। फिर मेरे को ध्यान आया नौ दो बज के पचपन मिनट में कि मिड कैप देखा जाए, तो मैं चला गया मिड कैप पे देखने और मैंने एक trade उठाया जिसमें मुझे दो पॉइंट का लॉस हो गया, जिसमें मैंने सिर्फ दो क्वान्टिटी आई मीन एक सिंगल क्वांटिटी ले रखा था।
जैसे कि आप देख पाएंगे ट्वेंटी एक क्वांटिटी सिर्फ एक सिंगल लॉट है जिसमें पचहत्तर क्वांटिटी आते हैं। सत्ताईस पे खरीदा था मैंने, पच्चीस पैसे लगाए थे, एक्चुअली हिट हो गया। मैं नहीं चाहता था कि आज क्लोजिंग हमारा लॉस से हो, क्योंकि हमारा जो वीकेंड है वो पूरा स्पॉइल बर्बाद हो जाता है। तो चलिए मिड कैप, आने वाले दिन में हम मिड कैप का ट्रेडिंग करने वाले हैं, क्योंकि सोमवार को बहुत अच्छा खासा प्रीमियम देखने को मिलेगा मिड कैप में। तो जिन लोगों ने आज यदि मिड कैप में ट्रेड लिया होगा वो बहुत ही आज प्रॉफिट में रहे होंगे, क्योंकि देखा जाएगा तो ओवरऑल पूरा पूरा दिन मिड कैप हमारा क्या रहा, पूरा दिन आज हमारा मिड कैप गिरते रहा, मतलब पूरा पुट के साइड सिनेरियो बना। देखिए मैंने एक एनालिसिस करके शाम के तीन बज के कुछ मिनट पे मैंने एक सोचा ट्रेड लूँ, मैंने ट्रेड लिया भी, लेकिन जैसे ही इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया तो एक मुझे पुट का सिनेरियो भी बना। क्या बना, पुट का सिनेरियो। तो मैंने पुट की तरफ गया और जैसे ही मुझे एक्चुअली मैंने तीन लॉ तीन पॉइंट का लॉस इसलिए लगा रखा था क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि पूरा हमारा बर्बाद हो किया था आज सुबह से। तो थोड़ा ये टाइम ले रहा है लोड होने में। तो देखिए जैसे ही मार्केट मैंने दो पॉइंट लगा रखा था, यदि मैं चाहता कि एसएल रिमूव करके इस लाइन को यदि रखता तो आप देखेंगे ये शाम जो हमारा क्लोजिंग दिया है ये थर्टी नाइन पे क्लोजिंग दिया है और मैंने ट्रेड लिया था कितने पे, ट्वेंटी एट पे। आप फिर से दिखा देना चाहता हूँ। तो यदि थोड़ा सा वेट कर लिया रहता तो मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट भी देखने को मिलता है या सी टू सी में निकल जाता। तो चलिए ये सब बात की बातें हैं। तो सबसे पहले देखिए मैंने जो इससे पहले ऑलरेडी एनालिसिस करके ये सब लाइन ड्रॉ कर रखा था कि इसको तोड़ता है, सस्टेन करता है तो पुट के साइड, फिर यदि तोड़ता है फिर पुट के साइड। देखें कि ये पूरा हमारा लाइन काम किया है। देखिए यहाँ पर बहुत बड़ी दूरियाँ थी, ये बिल्कुल काम किया, एक बार में इसने दो से तीन कैंडल में इसने पूरा डाउन आ गया। तो देखिए अगले दिन क्या होने वाला है, यदि हमारा मार्केट इसी रेंज में ओपन होता है, मिड कैप मिड कैप इस रेंज में ओपन होता है, यदि ऊपर के साइड जाए तो देखिए ये हमारा बहुत अच्छा खासा फील्ड है जिसमें आपको अच्छा सा कॉल देखने को मिलेगा, इसे डायरेक्ट यहाँ, फिर यदि इस लाइन को तोड़ता है डायरेक्ट यहाँ, फिर ऊपर की तरफ। उसी तरह आप यदि पुट के साइड जाएंगे तो देखिए इस लेवल को सस्टेन नहीं करता है, जैसे इसके नीचे आएगा इस लाइन को ब्रेक करे तो आप डायरेक्ट पुट के साइड जाएं, फिर यहाँ पे, फिर इसको ही ब्रेक करें तो आप पुट के साइड जाइए। ये जो लाइन है आप प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिए, मैं एक एक करके दिखा देता हूँ, देख लीजिए। ये सारा नौ हज़ार इकहत्तर, नौ हज़ार इकतालीस, नौ, क्योंकि देखिए मिड कैप में ना रेंज बहुत छोटा छोटा होता है, इसका लॉट सेवेंटी फाइव, एक लॉट में सेवेंटी फाइव क्वान्टिटी आते हैं, तो अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल जाता है। यदि दस पॉइंट भी कैप्चर करते हैं तो सात सौ पचास रुपये आपको देखने को मिल जाते हैं सिंगल लॉट से। तो I hope आपको बातें समझ में आई होगी, ये सब नोट कर लीजिए। मैं आपके लिए पूरा ये जैसे जितना ब्लू दिख रहा है मैंने बहुत छोटा कर दिया इसलिए बहुत सटा सटा दिख रहा है, अदरवाइज़ देखिए अब इसमें डिस्टेंस आ गया।
अब भी आपको कुछ डाउट है, कुछ मिड कैप में जानना है तो आप मुझसे देखिए, यदि आपको अलग से कैंडल पे यदि कुछ एनालिसिस चाहिए तो मैं आने वाले समय में एक अच्छा अच्छा वीडियो डालने वाला हूँ कि कैसे आपको कैंडल पहचानना है और कैसे आप पहले ही आइडेंटिफाई कर लें। मतलब 80 परसेंट प्रोबेबिलिटी आपको लग जाएगा कि पुट साइड जाएगा कि कॉल। इस पर हम अगले एक से दो दिन के अंदर वीडियो डालने वाले हैं, जिसमें आप पहले ही पता कर लेंगे कि मार्केट हमारा पुट साइड जा सकता है कि नहीं। तो चलिए तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में।